नमस्कार दोस्तों, अग्रिम जमानत anticipatory bail के लिए आवेदन आपको कब करना चाहिए? आज के इस वीडियो में छोटी सी लेकिन महत्वपूर्ण जानकारी, पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। फ्रेंड्स, anticipatory bail अग्रिम जमानत दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा चार सौ अड़तीस में इसके संबंध में प्रावधान है। आप anticipatory bail के लिए आवेदन कब कर सकते हैं? जब अप्रहेंशन ऑफ अरेस्ट हो, गिरफ्तारी की संभावना हो कि किसी अजमानतीय अपराध के अभियोग में, आरोप में आपको police के द्वारा गिरफ्तार किया जा सकता है। उस सिचुएशन में आप anticipatory bail के लिए सेशन court में आवेदन कर सकते हैं। वैसे प्रावधान है कि सेशन court या हाई court, लेकिन प्रैक्टिकली है कि पहले आपको सेशन court में ही Apply करना होगा। अगर वहाँ से रिजेक्ट हो जाती है तो आपको highcourt जाना होगा। अब अगर गिरफ्तारी की संभावना है, अपराध अजमानतीय प्रकृति का है, तो ही आपको anticipatory bail के लिए Apply करना है। कुछ मामलों में यह व्यवस्था भी है कि FIR रजिस्टर्ड नहीं हुई है तो भी आप anticipatory bail के लिए आवेदन कर सकते हैं। वैसे FIR रजिस्टर्ड हो गई है तो आप anticipatory bail के लिए आवेदन कर सकते हैं। कंप्लेंट केस परिवाद के मामलों में अगर आपको समन के जरिए तलब किया गया है, आपको समन मिलता है, अपराध अजमानतीय प्रकृति का है, नॉन बेलेबल है, तो उस सिचुएशन में आप anticipatory bail के लिए आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि आपको जब भी बेलेबल वारंट मिलेगा तो उसके बाद नॉन बेलेबल वारंट भी इशू हो सकता है और आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। परिवाद में जब तक समन जारी ना हो तब तक आपको anticipatory bail के लिए Apply नहीं करना है। लेकिन FIR के केसेस में FIR रजिस्टर्ड हो गई तो आपको FIR रजिस्टर्ड होने के बाद या पहले भी anticipatory bail के लिए आप Apply कर सकते हैं। आती है बात एक और कि अगर किसी व्यक्ति का नाम FIR में था, उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है, चार्जशीट पर उसका नाम नहीं है, अब अगर 319 crpc में एप्लीकेशन दे दी जाए, जब अभियोजन पक्ष के गवाहों के बयान हो जाए और उस आधार पर उस व्यक्ति की तलबी हो जाए, तो ऐसी सिचुएशन में क्या anticipatory bail मेंटेनेबल है? तो फ्रेंड्स, ऐसी सिचुएशन में भी anticipatory bail मेंटेनेबल है अगर अप्रहेंशन ऑफ अरेस्ट है तो। अपराध अजमानती प्रकृति का है, अप्रहेंशन ऑफ अरेस्ट है, तो उस सिचुएशन में वह व्यक्ति anticipatory bail के लिए आवेदन कर सकता है। तो ध्यान रखिए कि FIR रजिस्टर्ड होने के बाद कुछ मामलों में पहले भी परिवाद में जब समन मिल जाए आपको, जरिए समन आप तलब हो जाए, आपको समन की प्राप्ति हो जाए, तो उस सिचुएशन में आपको अगर अप्रहेंशन ऑफ अरेस्ट है, नॉन बेलेबल ऑफेंस है, तब अगर FIR में आप नेम थे लेकिन चार्जशीट में आपका नाम नहीं आया, चार्जशीट से आप बाहर हैं, लेकिन 319 crpc में एप्लीकेशन दी गई और उसके बाद आपको समन किया गया, तो उस सिचुएशन में भी अगर ऑफेंस ऐसा है कि नॉन बेलेबल है, अप्रहेंशन ऑफ अरेस्ट है, तो आप anticipatory bail के लिए आवेदन कर सकते हैं। Anticipatory bail में थोड़ा सा पहले कंफ्यूजन था कि क्या रेगुलर बेल की तरह ही anticipatory bail है कि आपने अप्लाई किया, मान लीजिए रेगुलर बेल में अगर किसी केस में आपकी गिरफ्तारी हो गई, भले ही चार्जशीट आए या ना आए, आप जेल चले गए, तो आपको जमानत के लिए आवेदन करना है, क्योंकि आप जेल में हैं तो जमानत के लिए आवेदन करेंगे। और anticipatory bail में ये था कि आपको अगर अप्रहेंशन ऑफ अरेस्ट है, नॉन बेलेबल ऑफेंस है, तो आप anticipatory bail के लिए Apply कर सकते हैं। इसमें ये कन्फ्यूजन रहता था कि आपने FIR के बाद तो anticipatory bail ले ली मान लीजिए, या कुछ मामलों में FIR रजिस्टर्ड होने से पहले ले ली, लेकिन अगर आप चार्जशीट आपके अगेंस्ट आ गई तो आप क्या करेंगे, क्या आपको जेल जाना होगा? तो इसी को ऑनरेबल supremecourt ने सुशीला अग्रवाल के जजमेंट में क्लियर किया कि अगर एक व्यक्ति जो ड्यूरिंग ट्रायल जमानत पर था, anticipatory bail पर था, वह जेल नहीं गया, तो आफ्टर चार्जशीट भी उसे जेल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि रेगुलर बेल में ऑलरेडी अगर कोई व्यक्ति FIR में जमानत पर बाहर आ जाता है तो अगर चार्जशीट मान लीजिए उसके विरुद्ध बाद में फाइल होती है तो उसकी बेल कंसीडर की जाती है। तो सेम सिचुएशन anticipatory bail में भी है। तो anticipatory bail के विषय में ये संक्षिप्त जानकारी थी। जानकारी महत्वपूर्ण लगी हो तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें। ऐसे हेल्पफुल जेन्युइन लीगल कंटेंट आपको इस चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। और हर मंगलवार, शनिवार और बृहस्पतिवार शाम छः बजे law से संबंधित जानकारी वाले वीडियोस और संडे दिन में बारह बजे मैं इस यूट्यूब चैनल पर लाइव आता हूँ आपके सवालों के जवाब देने के लिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.